Hello my dear viewers, welcome back to the channel. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम सितंबर 2023 की 25 सबसे ज़्यादा बिकने वाली suvs का सेल्स फिगर देखेंगे। सो दोस्तों, वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। और हाँ दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, जिससे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंचे। दोस्तों, पहले हम बात कर लेते हैं इस लिस्ट के ट्वेंटी फिफ्थ पच्चीसवें पोजीशन की। तो पच्चीसवें पोजीशन पर है रेनो काइगर। काइगर की सितंबर 2023 में केवल 980, 980 यूनिट बिकी हैं। इसका सेल्स फिगर 61% सितंबर 2022 के मुकाबले कम हुआ है। चौबीसवें पोजीशन पर है फोक्सवैगन टैगून। टैगून की 1586, 1586 यूनिट बिकी हैं। इसका भी सेल्स फिगर 20% कम हुआ है। तेईसवें पोजीशन पर है हुंडई अल्कज़ार। अल्कज़ार की 1977, 1977 यूनिट बिकी हैं। अल्कज़ार का भी sales figure year on year September 2022 के मुकाबले पच्चीस, ट्वेंटी फिफ्थ परसेंट कम हुआ है। बात कर लेते हैं अब बाईसवें पोजीशन की। तो बाईसवें पोजीशन पर है स्कोडा कुशाक। कुशाक की सितंबर 2023 में 2260, 2260 यूनिट बिकी हैं। इसका सेल्स फिगर हालांकि 2% ज़्यादा हुआ है। इक्कीसवें पोजीशन पर है निसान मैग्नाइट। निसान मैग्नाइट की 2454, 2454 यूनिट बिकी हैं। मैग्नाइट का भी सेल्स फिगर 20% ज़्यादा हुआ है। बात कर लेते हैं अब ट्वेंटीथ बीसवें पोजीशन की। तो बीसवें पोजीशन पर है मारुति सुजुकी जिमनी। जिमनी की 2651, 2651 यूनिट बिकी हैं। इसका हम ईयर ऑन ईयर कंपैरिजन नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये सितंबर 2022 में लॉन्च नहीं हुई थी। आगे बढ़ें, अब बात कर लेते हैं उन्नीसवें पोजीशन की। तो उन्नीसवें पोजीशन पर है एम जी हेक्टर। हेक्टर की 2652, 2652 यूनिट बिकी हैं। हेक्टर का सेल्स फिगर 26, 26% ज़्यादा हुआ है। अठारहवें पोजीशन पर है टोयोटा फॉर्च्यूनर। फॉर्च्यूनर की 2874, 2874 यूनिट बिकी हैं। फॉर्च्यूनर का सेल्स फिगर 2% कम हुआ है। सत्रहवें पोजीशन पर है टोयोटा हाई राइडर। हाई राइडर की 3804, 3804 यूनिट बिकी हैं लास्ट मंथ सितंबर 2023 में। सोलहवें पोजीशन पर है X U V three double O. X U V three double O की 4961, 4961 यूनिट बिकी हैं। इसका सेल्स फिगर 18% कम हुआ है सितंबर 2022 के मुकाबले। आगे बढ़ें, बात कर लेते हैं पंद्रहवें पोजीशन की। तो पंद्रहवें पोजीशन पर है किया सोनेट। सोनेट की 4984, 4984 यूनिट बिकी हैं। सोनेट का सेल्स फिगर 46, छियालीस परसेंट कम हुआ है। चौदहवें पोजीशन पर है महिंद्रा थार। थार की five thousand four hundred seventeen, पाँच हज़ार चार सौ सत्रह यूनिट बिकी हैं। थार का सेल्स फिगर 27 परसेंट ज़्यादा हुआ है। तेरहवें पोजीशन पर है होंडा एलिवेट। एलिवेट की five thousand six hundred eighty five, पाँच हज़ार छः सौ पचासी यूनिट बिकी हैं। इसका हम ईयर ऑन ईयर कंपैरिजन नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये सितंबर 2022 में लॉन्च नहीं हुई थी। बारहवें पोजीशन पर है X U V seven double O. X U V seven double O की eight thousand five hundred fifty five, आठ हज़ार पाँच सौ पचपन यूनिट बिकी हैं। X U V seven double O का सेल्स फिगर फोर्टी वन, इकतालीस परसेंट ज़्यादा हुआ है। ग्यारहवें पोजीशन पर है हुंडई एक्स्टर। एक्स्टर की eight thousand six hundred forty seven, आठ हज़ार छः सौ सैंतालीस यूनिट बिकी हैं। एक्स्टर का सेल्स फिगर सितंबर 2022 में जीरो ही था क्योंकि दोस्तों ये लॉन्च नहीं हुई थी। आगे बढ़ें, अब बात कर लेते हैं इस लिस्ट के दसवें पोजीशन की। तो दसवें पोजीशन पर है महिंद्रा बोलेरो। बोलेरो की nine thousand five hundred nineteen, नौ हज़ार पाँच सौ उन्नीस यूनिट बिकी हैं। बोलेरो का सेल्स फिगर सत्रह परसेंट ज़्यादा हुआ है। नौवें पोजीशन पर है किया सेल्टस। सेल्टस की दस हज़ार पाँच सौ अट्ठावन यूनिट बिकी हैं। सेल्टस का सेल्स फिगर फोर परसेंट कम हुआ है सितंबर 2022 के मुकाबले। आठवें पोजीशन पर है मारुति सुजुकी फ्रोनॉक्स। फ्रोनॉक्स की eleven thousand four hundred fifty five, ग्यारह हज़ार चार सौ पचपन यूनिट बिकी हैं। ये भी सितंबर 2022 में लॉन्च नहीं हुई थी। सातवें पोजीशन पर है ग्रैंड विटारा। ग्रैंड विटारा की eleven thousand seven hundred thirty six, ग्यारह हज़ार सात सौ छत्तीस यूनिट बिकी हैं। ग्रैंड विटारा का सेल्स फिगर one hundred forty six, एक सौ छियालीस परसेंट ज़्यादा हुआ है। बात कर लेते हैं अब छठवें पोजीशन की। तो छठवें पोजीशन पर है महिंद्रा स्कॉर्पियो। स्कॉर्पियो की eleven thousand eight hundred forty six, ग्यारह हज़ार आठ सौ छियालीस यूनिट बिकी हैं। इसका सेल्स फिगर ट्वेंटी फोर, चौबीस परसेंट ज़्यादा हुआ है। फिफ्थ पोजीशन पर है हुंडई वेन्यू। वेन्यू की twelve thousand two hundred four, बारह हज़ार दो सौ चार यूनिट बिकी हैं। इसका सेल्स फिगर इलेवन परसेंट ज़्यादा हुआ है। फोर्थ पोजीशन पर है हुंडई क्रेटा। क्रेटा की twelve thousand seven hundred seventeen, बारह हज़ार सात सौ सत्रह यूनिट बिकी हैं। हालांकि इसका सेल्स फिगर एक परसेंट कम हुआ है। थर्ड पोजीशन पर है टाटा पंच। पंच की थर्टीन थाउजेंड थर्टी सिक्स, तेरह हज़ार छत्तीस यूनिट बिकी हैं। टाटा पंच का सेल्स फिगर सिक्स, छः परसेंट ज़्यादा हुआ है। सेकंड पोजीशन पर है विटारा ब्रेजा। ब्रेजा की फिफ्टीन थाउजेंड वन, पंद्रह हज़ार एक यूनिट बिकी हैं। हालांकि इसका सेल्स फिगर थ्री परसेंट कम हुआ है सितंबर 2022 के मुकाबले।
और फर्स्ट पोजीशन पर है टाटा नेक्सॉन, फिर से ये अपने पोजीशन पर वापस आ गई है। इसका सेल्स फिगर 15,325, 15,325 यूनिट बिकी हैं। टाटा नेक्सॉन का सेल्स फिगर छः परसेंट ज़्यादा हुआ है। सो दोस्तों, यही है सितंबर 2023 की 25 सबसे ज़्यादा बिकने वाली suvs. वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और हाँ दोस्तों, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, जिससे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंचे। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों का दिन शुभ हो। Thank you for watching.